पैसे यहाँ पे ज़्यादा लग जाते हैं। पर यही था कि अगर मैं ज़ीरो से इसको बनाता तो शायद इतनी कॉस्ट ना आती। ये देखो, जैसे ये पूरी टाइलिंग हुई है घर की तो सवा लाख रुपए की तो टाइल टाइल आई थी। मैं पेंट पॉलिश के लिए पेंटर से मैं बहुत परेशान हुआ यहाँ पे। था कि हमने बने बनाए दरवाजे ले लिए थे और वो ला के साइज़ यहाँ से ले गए थे और उसी हिसाब से कटे हुए आते हैं और यहाँ पे फिट कर दिए उन्होंने। अब बताते हैं घर की final cost. Good morning guys and welcome back to Rajan vlogs. जैसा कि कल की वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं आपको कल बताने वाला हूँ कि ये सब चीज़ें घर बनाने के लिए मतलब इस तरह की लोकेशन पे अगर आपको घर बनाना है तो ये सब सामान मैंने किस तरह से मैनेज किया, कहाँ से परचेज़ किया और क्या क्या कॉस्ट आई है, सब चीज़ मतलब ये अभी तक की जितनी मैंने वीडियोस बनाई हैं dehradun से रिलेटेड, इस घर से रिलेटेड, तो सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो आज होने वाला है आप लोगों के लिए, क्योंकि ये घर ऑलमोस्ट कंप्लीट है। काफ़ी लोग मुझे कमेंट करते हैं कि भाई घर बनाने में कितना खर्चा आया ये बता दो। तो आज मैं आप लोगों को फाइनल ये बताने वाला हूँ कि इस तरह का घर और इतनी साइज़ का घर बनाने में मेरे को क्या कॉस्ट पड़ी है, ठीक है। तो यही वीडियो आज होने वाला है, तो एंड तक देखना, हो सकता है थोड़ा लंबा हो जाए वीडियो, थोड़ा डिटेल में बात करूँगा इस बार, ठीक है। चलो बैठ के बात करते हैं। कैंपिंग चेयर मैंने लगा ली, पानी की बोतल रख ली है, माइक भी लगा लिया आज। वैसे तो यहाँ पे ना माइक की ज़रूरत पड़ती नहीं है, पर फिर भी मैंने कहा आप लोगों को आवाज़ में कोई दिक्कत ना आए, इसलिए बताते हैं अच्छे से आपको। हाँ जी, तो वैसे तो यहाँ पे ना गर्मी है ऊपर जहाँ बैठा हूँ, क्योंकि बारिश रात भर हुई है और अभी थोड़ी ह्यूमस है, ह्यूमिडिटी है, तो फिर भी थोड़ा अच्छा बैकग्राउंड दिखाई दे आप लोगों को, इसलिए मैं यहाँ बैठ के बात कर रहा हूँ। तो सबसे पहले बेसिक से शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग एक जग, ऐसी जगह पे लैंड लेते हैं, तो लैंड लेने का भी बता दूं थोड़ा सा आपको कि अगर इस तरह की पहाड़ वाली लोकेशन पे आप लोग लैंड लेते हैं तो उसका थोड़ा सा ये ध्यान रखिए कि जो पेपर्स हैं वो सब आप पटवारी से या अपने एडवोकेट से या रजिस्ट्रार ऑफिस में अच्छे से पेपर्स को वेरीफाई करवाओ, चेकिंग करवाओ, उसके बाद ही आप किसी भी इस तरह की लैंड को लेने के लिए आगे बढ़ो, ठीक है। चलो आपने लैंड ले ली, उसके बाद आपका विचार है इस तरह की जगह पे घर बनाने का, तो फिर मेरे हिसाब से क्या होना चाहिए कि आप खुद से थोड़ा एफर्ट करो कि आसपास कोई अच्छे बिल्डर हैं, अगर आप बिल्डर से बनवाना चाहते हो तो बिल्डर से कंसल्ट करो, आपको उसका काम देखो जाके कि भी कैसा काम करता है, और फिर आप उसके साथ रेट फाइनलाइज कर लो और घर को बनाने के लिए दे दो। क्योंकि ये बात मैं इसलिए बता रहा हूँ कि हर कोई अपने आप से नहीं बना सकता, और मेरे साथ भी शुरू में ऐसे ही हुआ था कि मैंने बिल्डर को दे दिया था घर बनाने के लिए, और उसके बाद फिर मैंने खुद से अभी तीन चार महीने से मैंने इसको खुद से कंप्लीट कराया, और उसका भी ये था कि इसलिए मुझे थोड़ी सी कॉस्ट भी ये घर की ज़्यादा पड़ गई बनाने की। अगर मैं बेसिक्स मतलब शुरू से ज़ीरो से खुद ही बनाता तो शायद मुझे पैसे इतने ना लगते जितने मुझे लगे। मैं कॉस्ट आपको फाइनल बताने वाला हूँ, आप लोग सुनोगे तो लास्ट में बताऊँगा वीडियो के, तो आपको लगेगा कि हाँ भाई ज़्यादा पैसे लगे हैं, ठीक है। पर खैर थोड़ा खर्चा यहाँ पे बनाने का ज़्यादा भी आता है, क्योंकि हम इस तरह की लोकेशन पे हैं कि अगर कुछ छोटी सी छोटी चीज़ भी आनी है तो वो यहाँ तक आने में आठ सौ हज़ार रुपये किराया लग जाता है मेन मार्केट से, जो यहाँ dehradun City के आसपास जैसे हम लोग हैं। तो तो अब शुरू करते हैं घर बनाने का खर्चा। सबसे पहले कि बेसिक मटेरियल कहाँ से आता है। मटेरियल जी जैसे सीमेंट है या ईंट है, डस्ट है, ये सब चीज़ें कहाँ से कैसे ली मैंने। तो यहाँ पे लोकल एक तो हार्डवेयर की शॉप है जो मैंने कल आपको वीडियो में दिखाई थी, सीमेंट मैंने वहाँ से लिया। अब थोड़ा सा क्या होता है कि चार से पाँच रुपये का पर बैग का यहाँ पे थोड़ा खर्चा बढ़ता है, क्योंकि हम थोड़ा हाइट पे हैं और सिटी से दूर है, तो अब ये है कि पास के पास मिल जाती है चीज़ें, तो इसलिए थोड़ा सा चार पाँच रुपये पर बैग एक्स्ट्रा मुझे देना पड़ा। और पर यह भी है कि अगर मैं कहीं सिटी में जाता तो फिर मुझे लार्ज लेवल पे एक बार लेना पड़ेगा, फिर स्टॉक करने की जगह चाहिए। अब जो बेसिक से आप शुरू कर रहे हो घर बनाना, तो फिर उस टाइम पे आप लोगों को ना स्टोर नहीं कर सकते हो सीमेंट को ज़्यादा, तो आप यही है कि थोड़ा थोड़ा मंगाओगे, यूज़ होगा आपका और वो आप लगा लोगे घर में। तो ये सीमेंट मैंने यहाँ से लिया लोकल से। तो अगर आप लोगों का विचार है इस तरह की जगह तो अपना लोकल्स में जाके आप इस तरह के दो चार रुपये का फ़र्क ना देखते हुए ये सब देख सकते हो। सीमेंट मैंने ले लिया यहाँ से। इस वीडियो में मैं आपको ये बता दूंगा कि मैंने ये घर कैसे बनाया और मतलब मुझे क्या क्या चैलेंजेस आए और मैंने कैसे बनाया, क्योंकि लोग यही जानते हैं अक्सर, क्योंकि उससे अपने आप को आपको आइडिया हो जाएगा। तो सीमेंट ले लिया, फिर यहाँ पे क्या है कि सीमेंट वाले से पूछा कि भाई साहब ये ईंट और ये डस्ट वाला काम कौन करता है। मैंने उनसे पूछा कि सामान कहाँ से मिलता है, उन्होंने बताया, किसी का नंबर दिया, तो ओवर दी कॉल बात हो जाती थी, भाई ईंट का क्या प्राइस है। दो तीन लोगों से प्राइजेस कंपेयर करके फिर हमने ईंट मंगा ली और फिर डस्ट भी उन्हीं लोगों से ले लिया, ऐसे कर करके। और फिर मतलब ये सब जो, जो सारा मटेरियल होता है घर बनाने का, बिल्डिंग मटेरियल, वो सारा मैंने ऐसी एक दो लोगों से ही बात कर करके उनसे फाइनल करके यहाँ पे मंगा लिया। जैसे ईंट है वो तो ख़राब नहीं होगी, वो आप एक साथ दस बारह हज़ार मंगा सकते हो, डस्ट भी एक साथ आ सकता है, तो ये सब चीज़ें बाहर पड़ी रहती हैं, हमने यहीं पे ऐसे डाल के रखा, तो ऐसे करके कर लिया यूज़। फिर उसके बाद जब कंस्ट्रक्शन का सारा काम हो गया, हमने ठेकेदार को फाइनल कर लिया था, तो उसके साथ रेट तय होने के बाद वो सब लोग काम करते थे। मैं कभी कभार आके देख लेता था, कई बार मैं कई कई दिन रुका भी हूँ यहाँ पे, तो खुद से मैंने ऐसे काम कराया। सामान सारा मेरा था, मैं सामान ला के देता था। फिर उसके बाद जैसे घर कंप्लीट हो गया, फिर रेत वेत का सामान आया, फिर इलेक्ट्रिशियन का सामान आया, पाइप की फिटिंग्स वगैरह वो सब यहाँ पे देहरादून में बल्लूपुर चौक है, वहाँ पे एक कोने पे सरदार जी की शॉप है, बिल्कुल चौक पे फ्लाईओवर के नीचे। तो होलसेल रेट पे ही उनका सामान, अच्छा भी सामान भी, क्वालिटी भी जेन्युइन है और प्राइजेस भी कम्पिटिटिव हैं। क्योंकि मैं कई बार पहले क्या करता था, मैं दिल्ली से कुछ सामान लेके आता था, फिर जब मैंने यहाँ पे रेट चेक किया तो मुझे लगा कि ऑलमोस्ट रेट सिमिलर ही हैं, कुछ थोड़ा बहुत ही फ़र्क है। तो मैंने कहा क्यों वहाँ से खामखा यहाँ तक सामान लेके आऊँ और फिर रिप्लेस करना या वापस करना या कुछ ख़राब हो जाए, तो फिर उन सब चीज़ों के चैलेंजेस थे। तो इसीलिए फिर मैं सामान यहीं से लेने लगा सारा। तो मेरी जो भी इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स हैं, पाइप की फिटिंग है या बॉक्स लगते हैं जो जी आई बॉक्स कहते हैं उनको, जो दीवार के अंदर लगते हैं, जिसके ऊपर स्विच बोर्ड लगता है बाद में, तो वो सब भी मैंने फिर यहीं से परचेज़ किए। और फिर इलेक्ट्रिशियन भी यहीं का था लोकल, उससे काम करवाया। बड़ा मुश्किल है खैर, ये सब चीज़ें आसान नहीं है कि आज आ रहा है इलेक्ट्रिशियन, नहीं आ रहा है, दो दिन नहीं आएंगे। और हम क्या है कि जैसे अपने घर से दूर रह रहे हैं, हमारा जैसे घर नहीं है यहाँ पे, तो रेंट पे लिया है, तो हमारा किराया भी लग रहा है और उसके बाद अगर काम नहीं हो रहा तो बड़ा फ्रस्ट्रेटेड फील होता था ये सब चीज़ों से। तो चलो लाइट का काम जैसे हुआ कि फिटिंग्स मैंने कहाँ से ले ली, और उसके बाद फिर जैसे बाथरूम फिटिंग्स की बात आई तो पाइप्स तो मुझे हार्डवेयर की शॉप से मिल गए थे यहाँ पे, जो एस्ट्रल के पाइप्स मैंने इसमें यूज़ किए हैं, तो उनका प्राइस भी मार्केट से मतलब चार पाँच रुपये यहाँ पे थोड़ा महंगा था पाइप पर पाइप, क्योंकि वही है कि वो भी नीचे से ही लेके आते हैं होलसेलरों से। तो उसके बाद फिर ये है कि यहीं कहीं मिल जाता, जितने पाइप चाहिए थे यहीं मिल जाते थे। और उसके बाद फिर जैसे बाथरूम फिटिंग टैप्स हैं जैसे, और जो टॉयलेट सीट है, वॉश बेसिन है, सिंक है, ये सब चीज़ें मैंने यहाँ से ली थी। मुझे लोकेशन का आइडिया नहीं है, वो शायद यूनिवर्सल हार्डवेयर करके नाम है उनका स्टोर, काफ़ी बड़ा स्टोर है, होलसेलर है। वहाँ से मैं एक ही बार जाके सारा सामान की लिस्ट बनवा ली थी मैंने प्लम्बर से, और वहाँ जाके फिर वो सारा सामान मैं एक बार लिखवा के आ गया था उनको, और फिर उन्होंने वहाँ से टेंपू से भेज दिया था। अब उसका भी लगभग हज़ार बारह सौ रुपये हमारा कार्टेज लगा। तो ये सब चीज़ें हैं, एक्स्ट्रा पैसे हमें यहाँ पे करने पड़ते हैं। और अब जैसे ये बाथरूम फिटिंग्स की बात होगी, ये सब चीज़ें शायद मैंने पहले बता दिया आपको। तो अब जैसे कि चौखट खिड़की दरवाजे जो लगे हैं यहाँ पे, और वो सब आप मतलब यहाँ लोकल मैंने वेल्डिंग वाले से काम कराया था, और वो यहाँ पास में ही शॉप है उनकी। तो मैंने दो दो वेल्डिंग वाले बदले, क्योंकि पहले वो जो काम कर रहा था उसके काम में इतनी ज़्यादा फिनिशिंग नहीं थी, और अच्छे से मतलब ऐसे लगता था कि भाई ठीक काम नहीं कर रहा है। तो फैब्रिकेटर से रेट लिए और उसके बाद उससे काम कराया। तो वो सब जो भी पाइप्स का मैंने काम कराया, जो लोहे का काम है, वो सब अपोलो के पाइप्स में हुआ है। जो आप ग्रिल देख रहे हैं पीछे लगी हुई है, जो गेट है हमारा, और जो खिड़की दरवाजे, वो सब वो सब अपोलो के पाइप में बने हुए हैं। दरवाजे नहीं, खिड़की और जो चौखट है उसकी ना, जो दरवाज़ा जिसमें लगता है, लकड़ी का दरवाज़ा, तो वो सब चीज़ें मैंने यहाँ वेल्डिंग वाले से कराया। और ये सब चीज़ें ना लोहे का लगवाने का मेरा मोटिव नहीं था, उससे पहले मैं सोच रहा था यूपीवीसी का लगाते, क्योंकि उससे थोड़ा रस्ट फ्री रहता है वो, ना पेंट का खर्चा ना कुछ रहता। पर वो करवाने का कारण ये था कि थोड़ा सेफ्टी पर्पज़ सोच के, हम लोग जैसे दिल्ली से आते हैं तो हमें लगता है कि भाई वहाँ बहुत ज़्यादा चोरी चकारी होती है, तो ऐसा शायद माहौल हमें यहाँ भी लगता है, पर ऐसा है नहीं, यहाँ पे पूरी तरह सेफ़ है। अब पूरा घर बना है तो हमारा कोई भी एक चीज़ भी, एक ईंट भी यहाँ से नहीं उठी है इस पूरा घर बनाने में। तो इस एरिया की बताऊँ तो ये तो पूरी तरह सेफ़ है, यहाँ कुछ ऐसा नहीं होता। खुशीराम जी भी आराम से रह रहे हैं पीछे। दरवाजे मैंने कैसे लगाए, या उससे पहले पेंट पॉलिश की बात कर लेते हैं। पेंट पॉलिश के लिए पेंटर से मैं बहुत परेशान हुआ, यहाँ पे फॉल सीलिंग का काम भी हुआ, तो स्टार्टिंग से ही पेंटर जो आए उसने बहुत ज़्यादा पैसे बताए शुरू में ही कि भाई मैं पूरा घर को पेंट करने के पचपन हज़ार रुपये लूँगा, ऐसे ऐसे करके पैसे हुए, पर विदाउट मटेरियल मैं बता रहा हूँ आपको। तो फिर वही सब बातें होते होते वो पच्चीस हज़ार तक रेट आ गया। पर उसके बाद फिर ऐसा हुआ कि कभी आ रहा है पेंटर, नहीं आ रहा है, तो मैं दो दो दिन ऐसे बैठा हूँ खाली, पेंटर आए आते ही नहीं थे। फिर उसके बाद आते तो फिर दो दिन काम करते फिर चले जाते हैं। फिर उसके बाद फॉल सीलिंग का काम हुआ, फॉल सीलिंग में भी मेरे अच्छे मतलब पैसे लगे, उसमें भी मेरा पहले विचार नहीं था कराने का। फॉल सीलिंग वही जो ऊपर छत पे जिसमें लाइटिंग वगैरह हुई हुई है, तो फिर वो भी कराया बाद में। तो पर अब अब तक भी जाके ना पेंट का काम पूरा नहीं हो पाया, क्योंकि पेंटर इतने बदले हैं इस घर में, और जो पहले जो काम करके गया उसको काम ही नहीं आता था ठीक से, उसके काम में फिनिशिंग नहीं थी। तो मतलब एक बीस लीटर की बाल्टी जो कि लगभग पूरा घर पेंट कर देती अंदर अंदर इंटीरियर में, वो एक रूम में ही लग गई खाली, दो दो तीन तीन बार उसको लगाना पड़ा, और फिर के पुट्टी से फिनिशिंग नहीं आ रही थी। तो ये सब चीज़ें रहती हैं एक घर बनाने में। और और क्या बताऊँ जी, कुछ अगर मैं मिस कर दूँ तो यार कमेंट में बता देना, कमेंट बॉक्स में कि भाई राजन जी ये रह गया, क्योंकि जो जो मुझे याद आ रहा है वो सब मैं आपको बता रहा हूँ और आपको फाइनल कॉस्ट बता दूंगा लास्ट में कि क्या पड़ी है। मैं मैंने लैंड का तो रेट आपको बता दिया था लगभग पहले किसी वीडियोज़ में। तो पेंटर का काम जी जैसे तैसे हुआ और अभी भी हो ही रहा है, वो तो खैर लास्ट में होता है। और लकड़ी के दरवाज़े तो यहाँ पे कारपेंटर भी हैं, खैर अपने आप भी आ जाते हैं घर बनते बनते, पर एक कारपेंटर है जिनसे पहले रेट लिया था, थोड़ा रेट उनके एक्सपेंसिव लगे, उसके बाद फिर दूसरे से रेट लिया तो उसके थोड़े बेटर लगे रेट। और उससे फिर दरवाजे भी क्या है कि साइज़ वो लेके चले गए सब सारे गेट के, और उसके बाद वो बने बनाए आते हैं गेट, वो वाटर प्रूफ उस पर आगे मतलब उसके ऊपर ना कुछ वो शीट लगी हुई है वाटर प्रूफिंग वाली, तो वैसे बोर्ड में बने हुए हैं सब दरवाजे। तो वो भी अलग अलग हिसाब है, आप लोगों जैसा आपका बजट हो तो आप पूरी लकड़ी में बनवा सकते हो, भाई सागवान की लकड़ी का मेन डोर बनवाना है, डिज़ाइनिंग वाला बनवाना है, या इंटीरियर वाले डोर आपको कैसे रखने हैं, तो वो सब बजट के हिसाब से है। तो मैंने तो यही था कि हमने बने बनाए दरवाजे ले लिए थे और वो ला के साइज़ यहाँ से ले गए थे और उसी हिसाब से कटे हुए आते हैं और यहाँ पे फिट कर दिए उन्होंने, ठीक है। और इसके बाद फिर मैंने उनसे बनवाई कैबिनेट किचन की जो आपने देखी है, और फिर एक अलमीरा जो रूम में है, और एक मैंने बनाया वर्क स्टेशन जो वहाँ पे है रूम के अंदर ही। तो ये सब मेरा आइडिया था ऐसा बनवाने का, और तो वो सब चीज़ सारी चीज़ों की कॉस्ट मिला के कुछ मुझे पड़ा था टोटल, मतलब कैबिनेट, दरवाजे और वो अलमारी मिला के लगभग सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास पड़ा था टोटल, जिसमें कि सामान भी उन्हीं का था। टोटल जो दरवाजे थे वो लगे लगभग तीस हज़ार रुपये के आसपास के, और फिर अलमारी, वो कैबिनेट और वो वर्क स्टेशन, वो सब लेबर कॉस्ट और लकड़ी वकड़ी सब मिला के तो कुछ पैंसठ एक हज़ार रुपये के आसपास का खर्चा आया लकड़ी के काम का। और फिर शीशे का काम जो है, जो ग्लास वर्क जो बाद में हुआ लास्ट में, वो भी लकड़ी वाला ही काम करता है यहाँ पे, जो भी कारपेंटर होगा वो शीशे भी लगाते हैं। तो शीशे भी लगवाए मैंने उनसे, तो लगभग बीस हज़ार रुपये के आसपास की शीशों की कॉस्ट आई है, सारे पूरे घर के छोटे बड़े सब शीशे मिला के। और अभी भी दो शीशे रहते हैं बाहर के लगने, वो भी कभी आते हैं कभी नहीं आते। सबसे बड़ा चैलेंज तो यही है। अब जैसे मुझे आज यहाँ फोर्थ डे है, पर वो ग्रिल लगाने वाले भाई साहब आए नहीं, वेल्डिंग वाले वो दूसरे। अब कुछ चीज़ें ना करवा के पता लगती हैं घर बना के कि भाई कैसे बनता है, आ, मतलब इस तरह की लोकेशन पे ऐसे कि भाई क्या करना चाहिए था, और कि हर जगह ऐसा ही होता है मुझे लगता है घर बनाने से पहले लोग सीखते ही हैं कर कर के काम। तो नहीं तो शीटें जो आती हैं ये इंसुलेशन वाली आती हैं, इंसुलेशन वाली भी लगा सकते थे, थोड़ी आवाज़ कम आती है अंदर ना बारिश वारिश पड़ने की, और थोड़ा गर्मी में गर्मी भी नहीं आती। वैसे तो यहाँ पे ना क्या है कि गर्मी का मैंने सीज़न दो या चार दिन मैंने फ़ील की जून के महीने में जब मैं बच्चों के साथ आया था, उसके अलावा मुझे आज तक कभी गर्मी फ़ील ही नहीं हुई। अब मैं चार दिन, मुझे फोर्थ डे आया यहाँ पे, मैं तीन दिन से पंखा बिना चलाए सो रहा हूँ और रात को मुझे चादर ओढ़नी पड़ती है, मतलब हल्का कंबल। वेदर तो ऐसा रहता है यहाँ पे।
बारिश के टाइम में मतलब ठंडा रहता है। मुझे जो वो था इलेक्ट्रिशियन हमारा, वो ये कह रहा था कि भाई साहब यहाँ पे ना, मैंने उसको बोला यार एसी के पॉइंट तो दिए ही नहीं आपने। मैं जब घर चला गया सारे पॉइंट पॉइंट फाइनल हो गए थे यहाँ पे लाइट के, तो फिर मैंने बोला एसी के पॉइंट तो दिए नहीं, क्योंकि हमें तो एसी देखा है, हमें तो घर पे लगे हुए वहाँ। <laughs> तो फिर उनको बोला तो कह रहे भैया यहाँ कोई लगवाता ही नहीं एसी किसी घर में, मैंने देखा भी नहीं यहाँ किसी घर में एसी नहीं लगे हुए, और होंगे भी तो शायद वो इतना यूज़ नहीं करते होंगे लोग। तो ये हो गया कि भाई एसी के पॉइंट फिर मैंने फिर भी करवा लिए, और हॉल में भी है और रूम के अंदर भी है। तो मुझे लगता नहीं कि कभी यूज़ होंगे, क्योंकि अब तो आगे जैसे मौसम ठीक ही होगा, थोड़ा ठंडा ही मौसम आएगा, सर्दियाँ भी पड़ेंगी। तो ये है। और सबसे ज़्यादा चैलेंज है ना, देखो इस तरह की जगह पे अगर लैंड ले रहे हो ना आप, सबसे पहले तो आपको ये सोचना है कि भाई साहब लाइट पानी की व्यवस्था कैसी है, क्योंकि बिजली का खंभा थोड़ा आसपास हो सबसे अच्छी बात वो रहेगी, और लाइट का वो वाला खंभा जिससे आप लाइट लाइट ले सको, जो प्रॉपर जिससे घर में लाइट आती है। नहीं तो खंभे यहाँ पे ऐसे भी होते हैं जो ग्यारह हज़ार वोल्ट के चलते हैं, जिससे लाइट घर में नहीं आती। तो हम लोगों को पता नहीं लगता है, हम लोग देख लेते हैं कि भाई खंभा ये लगा हुआ है, पर उससे लाइट मिलती नहीं है। लाइट मिलती है लोकल वाले जो नॉर्मल खंभे लगे होते हैं। तो ये नियरेस्ट होना चाहिए, पानी का कनेक्शन नियरेस्ट होना चाहिए, क्योंकि इसमें बहुत चैलेंज आया। हमने पूरा यहाँ से लेके 110 मीटर हमारा रोड पड़ता है, मतलब मेन रोड से जो घर है 110 मीटर है, तो वो पूरा खुदवाया वहाँ से यहाँ तक, क्योंकि जो प्लॉटिंग करके देते हैं उन्होंने ना तो इसमें पाइपलाइन डाली थी और ना ही लाइट के खंभे लगा के दिए थे। कई जगह पे प्लॉटिंग करने वाले शायद लगा भी देते हैं, पर इन्होंने ऐसा नहीं किया हुआ था। तो वो यहाँ से वहाँ तक खोदने में ही दो से ढाई दिन का टाइम लगा था खुशीराम जी को। फिर उसे खोदा हमने और उसमें पाइप डाला, ये सब चीज़ें भी मैनेज करी, और फिर पाइप का कनेक्शन लेना, वो गवर्नमेंट से कनेक्शन मिलता है यहाँ पे, तो वो सब चीज़ें अपने आप करनी है आपको अगर खुद से घर बना रहे हो तो। और फिर क्या कहते हैं, लाइट के लिए मैंने बड़ा चैलेंज देखा कि भाई जाके फ़ाइल जमा करनी है या किसी से बात करनी है, तो महीना महीना डेढ़ डेढ़ महीना हो गया, क्योंकि जब खंभे लगने होते हैं तो लाइट का कनेक्शन वो जल्दी से नहीं देते हैं। और उसके बाद भी लाइट उन्होंने कैसे दी मुझे कि भाई मैंने खुद से यहाँ पे बल्लियाँ लगा रखी हैं, मैंने एक चिट्ठी लिख के देनी पड़ी उनको कि भैया आप खंभे लगवाने के लिए ज़ोर नहीं दोगे जब तक, क्योंकि उनके पास अवेलेबल नहीं होते जल्दी से खंभे। तो फिर मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, लिख के ले लो भैया, पर हम हमारे लाइट दे दो, क्योंकि लाइट की बड़ी दिक्कत हो रही थी। हमने पड़ोसी से ली हुई थी, इधर सामने घर है। तो ये सब है। और ये सब चीज़ों का मेनली आपको ध्यान रखना है कि भाई सब लाइट और पानी कैसे आएगा घर पे अगर आपको घर बनाना है तो, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी दूर हुआ ना घर आपका, तो पानी लेने में ही आपको इतना दिक्कत आएगी, इतना चैलेंज है। क्योंकि यहाँ जैसे पीछे की तरफ प्लॉटिंग है और पानी की पाइप लाइन है मेन रोड पे इस तरफ, तो कम से कम नहीं तो भाई साहब पाँच सौ छः सौ मीटर पानी का पाइप बिछाना पड़ता है, जिसमें लाखों रुपए की कॉस्ट आ जाती है। तो ये बड़ा चैलेंजिंग है। और दूसरा कि अगर लाइट का कनेक्शन लेना है तो लाइट के पर खंबा यहाँ पे क्या चार्ज है, जैसे वहाँ से 110 मीटर है तो अगर डबल फेस का कनेक्शन लेना है तो साढ़े चार सौ रुपये मीटर का खर्चा है। तो जो अगर मान लो 100 मीटर है तो साढ़े हमारे हो गए पैंतालीस हज़ार रुपये, ठीक है। तो अगर यही सोचो कि अगर 500 मीटर है तो पाँच चौक बीस, मतलब दो लाख रुपये का खर्चा हो गया सिर्फ खंबे लगवाने का, घर तक लाइट लाने का। तो ये बहुत बड़ा खर्चा होता है एक। तो इन सब चीज़ों में बहुत पैसे लग जाते हैं जो कि दिखाई नहीं देते सिर्फ लाइट पानी लेने में। अच्छा, एक तो इस तरह की जगह ना बारिश ज़्यादा होती है, बता दूं आपको, तो आप वाटर प्रूफ सीमेंट यूज़ करो ज़्यादा से ज़्यादा, छत की डैम प्रूफिंग कराओ, क्योंकि इसकी होनी है डैम प्रूफिंग अभी हुई नहीं है। सारा जो हमने बाहर का जो प्लास्टर है वो सब वाटर प्रूफ सीमेंट से कराया। अब, अब मैं शुरू से अगर घर बनाता ना तो शायद मैं और भी अच्छे से बनाता, लेंटर भी मैं वाटर प्रूफ सीमेंट से डलवा सकता था, पर अब पता नहीं उन्होंने पीछे से यूज़ किया नहीं किया, क्योंकि हमारी जो बात हुई थी वो शायद ऐसी हुई नहीं थी। तो यही है कि पर उसके बावजूद भी आप कुछ भी यूज़ कर लो फिर भी सीलन यहाँ आनी आनी, क्योंकि पहाड़ का है, बारिश पूरी रात होती है, दो तीन दिन बारिश होती है, पर पानी कहीं नहीं रुकता है, ठीक है। तो उसको क्या है, घर को घरों को झेलना पड़ता है वो पानी, तो इसलिए बहुत नुकसान होता है। तो वाटरप्रूफ सीमेंट यूज़ कर, कर सकते हैं, वो थोड़ा एक्सपेंसिव आता है। और पेंट, पेंट में आप लोग कोई कोताही ना बरतें किसी भी तरह की, मतलब उसमें कंजूसी ना करें, अच्छे से अच्छा पेंट लगाओ, क्योंकि बाहर की जो वॉल है एपेक्स से अच्छा यूज़ करो उसमें, क्योंकि बहुत ज़्यादा इनको डैमेज झेलना पड़ता है भैया, बारिश बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। और चलो अब फाइनल कॉस्ट की बात करते हैं घर की। तो देखो, एक तो ना जो कारपेट एरिया है ना, ये कवर्ड एरिया इसका लगभग साढ़े आठ सौ स्क्वायर फीट है, तो मतलब नब्बे गज के आसपास हो गया, नब्बे या सौ गज के बीच में। वैसे प्लॉट का जो टोटल डायमेंशन है वो ढाई सौ गज है। तो और मुझे मतलब इसमें टू बी एच के बनाने का प्लान था कि ऊपर एक कमरा बनाएंगे, पर फिर वही है कि बजट बढ़ गया ऐसा, क्योंकि मैं बिल्डर के साथ था तो उनके साथ में मतलब मुझे जो लग के टोटल जो खर्चा आया, मैंने जब मैंने इस घर को बनाना शुरू किया तो उस टाइम से मेरे अब तक इसमें पंद्रह लाख रुपए लगे। और जो बिल्डर ने बना के दिया था उसमें उस टाइम से मेरे मतलब मुझे उनको जो हिसाब करना पड़ा वो लगभग दस लाख तीस हज़ार रुपये का हिसाब था। तो टोटल इतना बैठा कि आप समझ लो पच्चीस लाख रुपए से ज़्यादा पैसे लग गए, लगभग साढ़े पच्चीस लाख रुपए मान लो, पच्चीस लाख पचास हज़ार रुपये। तो आप सोचोगे इतने पैसे कैसे लग गए, वन बी एच के बनाया और मतलब कुछ ऐसा खास हमने सामान यूज़ नहीं किया। मतलब इंटीरियर में मैंने अच्छा यूज़ किया कि भाई जो बाथरूम फिटिंग्स हैं पेरीवेयर की लगाई हुई है, दस हज़ार रुपये की सीट है उसकी एक, और बाथरूम जो मतलब टॉयलेट टैप्स हैं वो सब सुप्रीम के और जगवार के यूज़ किए हुए हैं, और वायर है जो पॉलीकैब की यूज़ की है, और स्विचेज़ हैं एंकर के यूज़ किए हुए हैं। तो ये सब चीज़ों का मैंने ध्यान किया। एम सी बी बॉक्स है, सारी एम सी बी हेवल्स की हैं, बॉक्स है वो हेवल्स का है, और एस्ट्रल की पाइप फिटिंग्स हैं। तो ये सब चीज़ों मैंने कोई गुंजाइश नहीं किया। जब से मेरे हाथ में आया तो मैंने पैसे अच्छे से लगाए हैं इस घर में, ठीक है। तो पैसे मेरे टोटल साढ़े पच्चीस लाख रुपए आसपास लग गए। एक तो होता है जो कवर्ड एरिया, जो हमें कारपेट एरिया कवर करना है, ठीक है, और उसके अलावा जो बाहर का जो बाउंड्री वॉल वगैरह है वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखो ये जो बाहर का जो बाउंड्री वॉल वगैरह होता है ना, ये सब इसमें भी बहुत ज़्यादा कॉस्ट आती है। और ये टाइल, टाइल वर्क जो है पूरे घर में, मतलब ये सोचो कि टाइल लगी हुई है एक तरह से, तो ये टाइल ही हमारी लगभग सवा लाख रुपए की टाइल्स आई थी पूरे घर में लगाने के लिए। ये देखो जैसे ये पूरी टाइलिंग हुई है घर की, तो सवा लाख रुपए की तो टाइल टाइल आई थी। और ये जो बाउंड्री वॉल है इसमें कम से कम नहीं तो बारह पंद्रह हज़ार ईंटें लगी हुई हैं, और इसका एक्सपेंस अलग से लगता है। कारपेट एरिया जो कवर्ड एरिया है ना उसकी कॉस्ट अलग से आती है ठेकेदार के साथ, और बाहर के मतलब तीन चार लाख रुपए अलग से समझ लो आप, तो इसलिए भी थोड़ा पैसा यहाँ पे ज़्यादा लग जाते हैं। पर यही था कि अगर मैं ज़ीरो से इसको बनाता तो शायद इतनी कॉस्ट ना आती, मैं इसको बीस लाख रुपए के आसपास मैं इसको बना सकता था। ये मुझे आइडिया हुआ बाद में ना काम करके यहाँ पे। फिर जो हमने ये खुशीराम जी का जो सेटअप बनाया पूरा, एक वॉशरूम और इनका एक रूम, इसमें भी लगभग पचास साठ हज़ार रुपये लग गए। आप देखने में लगता है कि बहुत छोटा सा है, पर ऐसा लग, मतलब इस, इसमें पैसे लगते हैं एक्चुअल में। बीस हज़ार रुपये की तो छतें हैं दो एक्चुअल में इसकी, मतलब जो दोनों छत की जो शेड है ये बीस हज़ार रुपये की पड़ी हुई है। बाकी फिर इलेक्ट्रिकल फिटिंग भी है, बाथरूम फिटिंग्स भी है, और फिर ईंट वींट सब लगी हुई हैं, प्लास्टर हुआ है, फिर पेंट का भी एक्सपेंस है, तो ये सब चीज़ें हैं। तो लगभग पचास से साठ हज़ार रुपये के बीच में इस पर कॉस्ट आई अलग से। तो ये है टोटल कॉस्ट जी इस घर की, मैंने आपको बता दिया। आज लोग पूछते हैं, और भी अगर मैं कुछ चीज़ें मिस कर गया हूँ तो यार कमेंट बॉक्स में बता देना, उसके बाद एक अलग वीडियो बना के ये सब चीज़ें मैं और डिस्कस कर लूँगा। जो इलेक्ट्रिकल जो भी फिटिंग है ना, लाइट से रिलेटेड या फ़ैन है, स्विचेज़ हैं, ये सब चीज़ें बल्लूपुर चौक से मिल जाती हैं, वहाँ से मैंने ली हैं। सीमेंट और ये सब हार्डवेयर का जो सामान है, वाटर टैंक है, पाइप्स हैं, वो सब यहीं पे मिल गए मुझे तो। और बिल्डिंग मटेरियल का मैंने आपको बता ही दिया, लोकल में आप बात कर सकते हो कहाँ से कैसे मिलता है, शॉप्स भी है, सीमेंट भी मुझे हार्डवेयर से मिल गया। और क्या रह गया, बस यही सब चीज़ें मेन चाहिए होती है घर बनाने के लिए, है ना। ठेकेदार भी लोकल थे, कहीं रहने वाले हैं, उनसे बातचीत कर ली थी, रेट तय किए, फिर जैसे जैसे ये घर हमने कंप्लीट किया। ठीक है जी, काफ़ी सारी डिटेल्स मैंने इस वीडियो में शेयर की है, तो जितना मुझे याद आया मैंने वो सब चीज़ें बता दी, और अगर कुछ फिर भी रह गया हो तो जैसे मैंने बोला आपको बता देना आप लोग। और बस यही है, बाकी आज मैं वेट कर रहा हूँ कि फैब्रिकेशन वाला आ जाए, वेल्डिंग वाला जो है, और वो स्टेयर केस लगा दे स्टील वाले, तो बस वो काम भी हो जाएगा। तो फिर आज शायद मैं शाम को यहाँ से निकल जाऊँ। तो मुझे लगता है कि इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलेगी आप लोगों को। अगर इस तरह के घर आप बनाना चाहते हैं इस तरह की लोकेशन में, वन बी एच के हमने बनाया लगभग साढ़े आठ सौ स्क्वायर फीट एरिया, तो मुझे लगभग पच्चीस लाख रुपए लग गए इसमें। ये कॉस्ट आप कम भी कर सकते हो थोड़ी सी अगर पूरा ज़ीरो से खुद बनाओगे। अगर वैसे किसी बिल्डर को देना है आपको बनाने के लिए तो यहाँ पे जो रेट चलता है वो अठारह सौ, दो हज़ार, बाईस सौ तक का रेट है कंस्ट्रक्शन क्वालिटी के हिसाब से। तो भी उस हिसाब से अगर आपका 900 स्क्वायर फीट एरिया है तो नौ दूनी अठारह लाख रुपए हो गए। वो सिर्फ कारपेट एरिया के हैं और बाहर की कॉस्ट अलग से आती है, जो कि बाहर का आउटसाइड एरिया है, जो बाउंड्री वॉल है या उस पर ग्रिल लगानी है या गेट है, टाइलिंग होनी है, तो वो सब की कॉस्ट दो ढाई लाख तीन लाख अलग होती है, वो एज़ पर दी आपके प्लॉट साइज़ होती है। ठीक है, तो ये सारी बातें मैंने इसमें बता दी जो जो मैं बता सकता था। जाते आते एक बात और आपको बता दूं कि हो सकता है हम इस घर को सेल कर दें, क्योंकि हमारा इतना आना जाना है नहीं यहाँ पे, और मुझे लगता भी नहीं कि आगे हो पाएगा। क्योंकि पहले ये था कि मोटिव था कि मम्मी थी तो मम्मी को यहाँ पे लाना या पापा के साथ मम्मी का आना जाना यहाँ पे, वही सोच के ये घर बनाया था हमने। तो हो सकता है आने वाले टाइम में इसको सेल कर दें हम। तो बस ये है कि पापा का क्या है कि पापा को हमारे ना इस तरह की लोकेशन पसंद नहीं आती और ऐसी जगह पे वो रह नहीं सकते और फिर भी अकेले कैसे रहेंगे, और हम भी बार बार वहाँ से दिल्ली से कैसे आएंगे, दिल्ली में भी एक दूसरे घर में शिफ्ट हुए हैं, फिर बच्चों का एडमिशन भी है, सब चीज़ है। घर बनाया, बहुत मेहनत की उसको बनाने में, पर अब इस बीच में पता ही है आप लोगों को कि पहले जब लैंड ली थी तब सिचुएशन क्या थी फिर, और उसके बाद फिर मम्मी हमारी रही नहीं, तो फिर अब वही था कि मोटिव एक तरह से ख़त्म हो गया इस घर का। तो फिर देखेंगे कुछ और करेंगे। तो ये है जो आपको बता रहा हूँ कि भाई हो सकता है कि हम इस घर को सेल कर दें आने वाले टाइम पे, ठीक है जी। तो ठीक है गाइज़, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। बाकी सब कुछ बहुत बढ़िया है। चलो बाय बाय, ख्याल रखिए अपना।